C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर तीन, Pari ka Vardaan. ये एक Fransisi Lok Kahani है। सफ़ा नंबर पंद्रह। बहुत ज़माना गुजरा। दूर जंगल में एक Lakadhara और उसकी बीवी रहा करते थे। उनका एक छोटा सा झोपड़ा था। Lakadhara बहुत Mehnati था और अपनी मेहनत से वो लोग अपना घर चलाया करते थे। उनके पड़ोसी बहुत Ameer थे और ऐश की Zindagi गुजारते थे। लेकिन Lakadhara और उसकी बीवी को अपनी गुजर करने के लिए दिन रात काम करना पड़ता था। एक दिन Lakadhara आग के सामने बैठा हुआ अपने हाथ सेंक रहा था और उसकी बीवी मोजे बुन रही थी। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है और उसमें Lakadhara हाथ सेक रहा है और उसकी बीवी पास बैठी हुई मोजे बुन रही है। दोनों अपनी Kismat का तज़किरा कर रहे थे, यानी अपनी Kismat के बारे में बातचीत कर रहे थे। Lakadhare की बीवी Ameer बनना चाहती थी। उसने कहा, अगर मेरे पास वो सब कुछ होता जो मैं चाहती हूँ तो सब पड़ोसियों की तरह बहुत अच्छी Zindagi गुजारती। सफ़ा नंबर सोलह। हाँ, ये तो है, उसके शौहर ने कहा। अच्छा होता कि हम परियों के देश में होते। एक Pari हमें मिलती और हम उससे बहुत सी ख्वाहिशात का तज़किरा करते और वो हमें सब कुछ दे देती। बीवी बोली, हमारी ऐसी Kismat कहाँ कि हमें Pari मिल जाए। Lakadhare की बीवी के मुंह से ये अल्फाज निकले ही थे, एक खूबसूरत Pari सामने आकर खड़ी हो गई। हम्म, तुम मुझे याद कर रही थी, मैं हाजिर हूँ, तुम्हें क्या चाहिए? मैं वादा करती हूँ कि तुम तीन मर्तबा जो Khwaish भी करोगी वो Khwaish पूरी की जाएगी। ये कहकर वो गायब हो गई। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है, उसमें Lakadhara और उसकी बीवी Pari से बातचीत कर रहे हैं।
Lakadhara और उसकी बीवी हैरान थे। जो बात मजाक में कर रहे थे वो तो सब सच हो गया। अब उनके सामने ये सवाल कि वो क्या Khwaish करें। बीवी बोली, अगर तुम ये सब मुझ पर छोड़ दो तो मैं सोच कर बताऊं कि क्या मांगा जाए। लेकिन हकीकत ये है कि दौलत से बेहतर कोई चीज़ नहीं। सफ़ा नंबर सत्रह कि ये दौलत इंसान को बड़ा बना देती है और ऊंची सोसाइटी में शामिल होने के लिए रुपया बहुत ज़रूरी है। वाह, ये भी कोई बात हुई। तुम Ameer हो भी गई तो बीमार हो सकती हो, नौजवानी में मर सकती हो, डाकू तुम्हारी दौलत चुरा सकते हैं। इसलिए अक्लमंदी इसी में है कि हम सेहत और सलामती और लंबी उम्र की Khwaish करें। अगर हम गरीब हैं तो लंबी उम्र का क्या होगा? क्या मैं पूछ सकती हूँ? हमेशा मुसीबत में गिरफ्तार रहेंगे। Pari ने हमारे साथ ज़्यादती की। मुझसे तो वो एक दर्जन Khwaish पूरा करने का वादा करती तो कुछ बात बनती। मुझे तो बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है। ठीक है, हम कल तक सोच लें और तय कर लें। जल्द आग जलाओ। बीवी ने लकड़ियाँ लीं और आग जलानी शुरू कर दी। आग बहुत तेज जल रही थी। गैर शऊरी तौर पर यानी अचानक से उसकी ज़बान से निकला, क्या अच्छा होता कि रात के खाने में Kebab होते। उसकी ज़बान से ये बात निकली ही थी कि Kebab सामने आ गए। लकड़हारे ने जब ये देखा तो सर पकड़कर बैठ गया। चटोरी औरत, तुम्हारे चटोरेपन ने ये दिन दिखाया। तुमने एक Khwaish का गला घोट दिया। अब सिर्फ दो बाकी हैं। मेरा जी तो चाहता है कि ये सब Kebab तुम्हारे ऊपर फेंक दूं। जैसे ही उसकी ज़बान से ये लफ्ज़ निकले, Kebab Lakadhare ki Biwi के सर पर चिपक गए। ये देखकर दोनों परेशान हो गए। दोनों एक दूसरे पर गुस्सा करने लगे। प्यारी बीवी, मैंने जो कुछ कहा है मैं कसम खाकर कहता हूँ, बगैर सोचे समझे कहा। मैं इतना गुस्से में था कि तुमने एक Khwaish को ज़ाया कर दिया। अब क्या करूँ?
मैं कुछ नहीं जानती, अपने आप को ख़त्म कर लूँगी। अब भी एक Khwaish बाकी है, या तो उस Khwaish को मुझे कहने दो, वरना मैं खिड़की से कूदकर मर जाऊँगी। वो जैसे ही खिड़की के सामने दौड़ी, लकड़हारे ने उसे पकड़ लिया और वो उससे बहुत मोहब्बत करता था। रुक जाओ, रुक जाओ, तुम जो चाहे मांग लो, मुझे कोई मतलब नहीं। ठीक है, मैं चाहती हूँ कि ये Kebab मेरे सर से अलग हो जाएं। कहते ही Kebab ज़मीन पर गिर पड़े। सफ़ा नंबर अट्ठारह। परी ने हमें बेवकूफ़ बनाया और उसने ठीक ही किया। अगर हम Ameer हो जाते तो ज़्यादा परेशान हो जाते। सच ये है कि Zindagi में जो कुछ है उस पर क़नाअत कर लें, यानी उसी पर हम इत्मीनान से रहें और खुश रहें। अच्छा चलो, यही खा लो, क्योंकि अब हमारे पास खाने को कुछ नहीं। उन्होंने Kebab खा लिए और सोचा कि जो कुछ उनकी Kismat में है वही उनका अपना है। बच्चों, इस तस्वीर में Lakadhara उसकी बीवी दोनों बैठे हुए Kebab खा रहे हैं और आग जल रही है। सवालात। एक, लकड़हारे की Zindagi कैसे गुजर रही थी? दो, लकड़हारे की बीवी ने क्या तमन्ना की? तीन, लकड़हारा और उसकी बीवी क्यों हैरान हुए? चार, परी ने क्या Vardaan दिया? पाँच, लकड़हारे की बीवी ने क्या Khwaish की? छः, उन दोनों की ख्वाहिशें कैसे पूरी हुईं? सात, अपनी ख्वाहिशों का अंजाम देखकर उन्होंने क्या सबक सीखा?
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.